जी नाजरीन, मैं आपकी host Nadia Hameed advocate high court national TV के प्रोग्राम कानून क्या कहता है में हाजिर खिदमत है। जैसे कि हमने कुछ प्रोग्राम पहले Robin Inayat भट्टी साहब से, जो कि हमारे सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, उनसे रिक्वेस्ट की थी आप आएँ और हमारे जो नाजरीन हैं उनको मज़ीद जो है सर्विस से रिलेटेड मैटर्स जो हैं उनके ऊपर कुछ मालूमात फ़राहम की जाए। आज उन्होंने फिर हमें टाइम दिया है, आए नाजरीन उनसे बात करते हैं। जी सर, हम आपको अपने प्रोग्राम कानून क्या कहता है में welcome कहते हैं और आपके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने अपने कीमती टाइम से फिर टाइम निकाल कर हमें आज यहाँ पे तशरीफ़ लेके आए हैं।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पहले भी मैं इधर हाज़िर हुआ था तो काफ़ी सैर हासिल बहस हुई। उसके बाद
हाँ जी बिल्कुल, हमारे बहुत अच्छा फीडबैक भी आया है और लोगों ने रिक्वेस्ट भी की थी कि उनको ज़रूर बुलाया जाए क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जो सर्विस से रिलेटेड आते हैं।
और जो गवर्नमेंट मुलाजमीन के हकूक़, उनकी रेमडीज़, उन पे बात हुई थी।
जी जी बिल्कुल।
तो ये काफ़ी अच्छा महसूस हुआ कि लोगों ने काफ़ी उससे फ़ायदा उठाया होगा।
जी जी बिल्कुल।
और ये कि मैं किसी भी खिदमत के लिए किसी को ज़रूरत पड़ती है इस सिलसिले में तो मैं हाज़िर हूँ। मशवरा भी कर सकते हैं, आगे प्रोसेस के लिए भी राब्ता कर सकते हैं। और आज मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने दोबारा मदऊ किया है और जहाँ तक हो सका नाज़रीन की और जैसे भी लोग जो सुनने वाले हैं या देखने वाले हैं उनको मैं अपने तौर से योगा ही दे सका वो करूँगा।
हाँ जी बिल्कुल, thank you sir. जी नाजरीन, जहाँ पे आप सर्विस के अंदर आपके साथ बहुत सारे मसाइल आते हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय को कि उनको गलत तरीके से निकाल जा दिया जाता है, वहाँ पे कुछ मसाइल ऐसे हैं जो कि उनके ज़िंदगी से हर महीने जुड़े होते हैं, जैसे कि उनकी पे और पेंशन से रिलेटेड काफ़ी सारे मसाइल होते हैं। तो आज हम सर से यही रिक्वेस्ट करेंगे कि जो टॉपिक है हमारा पे और पेंशन, इससे मुतल्लिक हमें इंफॉर्मेशन दें ताकि जो नाजरीन हैं या गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं उसके अंदर अगर कोई बेज़ाब्तगी या इनरेगुलरिटी आती है उनकी पे की कैलकुलेशन में या उनकी पेंशन की कैलकुलेशन में, तो वो किस तरह हम दूर कर सकते हैं और उसके लिए क्या क्या हमें लीगल या कानूनी दादरसी या रेमेडी अवेलेबल है। जी सर, मैं आपसे सबसे पहला जो क्वेश्चन करूँगी कि सबसे पहले हमें बताएं कि कौन कौन से ऐसे कवानीन हैं जो कि पे और पेंशन से रिलेटेड हैं जिसकी वजह से हम पे, पे हमारी बनती है या गवर्नमेंट एम्प्लॉय की पे बनती है या पेंशन कैलकुलेट होती है।
इसमें पहली बात हम डिस्कस करेंगे कि पे किन किन लोगों को मिलती है, उनकी जो है डिस्क्रिप्शन ऑफ जॉब है या कैटेगरीज हैं वो क्या है।
अपॉइंटमेंट तकरीबन तीन चार तरह की होती है। एक होती है एडहॉक बेस्ड अपॉइंटमेंट,
हम्म।
दूसरी होती है कंट्रैक्ट बेस्ड अपॉइंटमेंट, फिर होती है डेली वेजेस अपॉइंटमेंट, फिर होती है परमानेंट अपॉइंटमेंट। इनकी अलग अलग टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं अपॉइंटमेंट की, उस हिसाब से इनको मंथली सैलरी दी जाती है।
ठीक है, तो कौन कौन से कवानीन हैं जिनके थ्रू ये गवर्न होता है या डील किया जाता है?
हाँ जी, इसमें फर्स्ट जो होता है डॉक्यूमेंट होता है वो है अपॉइंटमेंट लेटर। उसके अंदर कंडीशन दी होती है कॉन्ट्रैक्ट की, डेली वेजेस की, ज़्यादातर जैसी भी अपॉइंटमेंट होती है उस कंडीशन उसके लेटर के अंदर दी होती है। जो असल अपॉइंटमेंट थी वो होती है परमानेंट अपॉइंटमेंट। उसके अंदर जो है जितने भी पे रूल्स हैं, इसमें गवर्नमेंट सर्वेंट एक्ट जो है उसका सेक्शन ट्वेंटी है, वो सैलरी को डील करता है। वो आमतौर सैलरी ये होती है कि इसके अंदर स्केल होते हैं, उनको ग्रेड भी कहा जाता है। ये स्ट्रक्चर होता है ग्रेड वन टू ट्वेंटी टू। उसमें मुख्तलिफ जो पोस्ट हैं उनके मुख्तलिफ ग्रेड होते हैं एजुकेशन के हिसाब से, यानी कि जैसे चांदे के मिसालें देता हूँ मैं कि कि टीचर्स जो हैं उनकी तकरीबन तीन चार तरह कैटेगरी होते हैं, उनके मुख्तलिफ स्केल होते हैं, उस हिसाब से उनको स्केल के मुताबिक बेसिक पे मिलती है। उसके अलावा जितने अलाउंसेज होते हैं उनमें conveyance allowance, medical allowance, rent allowance जो होता है, इस तरह के जो डाक लीव्स हैं वो शामिल होती हैं पे में।
ठीक है।
इसके अलावा जैसे नर्सेज हैं उनको ग्रेड सिक्सटीन में अपॉइंट किया जाता है, डॉक्टर जो हैं उनको सेवनटीन में स्टार्ट होते हैं, ऐसा जो ए सी वगैरह हैं, ए एस पी है वो सेवनटीन में आते हैं। मुख्तलिफ महकमों में उन ये ग्रेड वन से लेकर स्टार्ट हो जाता है। तकरीबन मुख्तलिफ महकमों में ग्रेड ट्वेंटी होता है। इसके अलावा जो ऑल ओवर पंजाब है उसमें सेक्रेटेरिएट में जो होता है वो नायब का से लेकर चीफ सेक्रेटरी तक जाता है। इसके नीचे जो होते हैं चीफ सेक्रेटरी के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होता है, चीफ सेक्रेटरी जो होता है ट्वेंटी टू ग्रेड का होता है, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ट्वेंटी वन का होता है। सेक्रेटरी जो हैं वो ट्वेंटी के होते हैं, इसके अलावा जो फिर स्टेप बाय स्टेप नीचे को आते जाते हैं, उसमें एडिशनल सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी, फिर उसके बाद सेक्शन ऑफिसर, सुपरिटेंडेंट, इसके अलावा जो है असिस्टेंट हेड क्लर्क होता है, क्लर्क्स होते हैं, नायब कासिद वगैरह सारा ये नीचे तक आता जाता है, उनके मुख्तलिफ ग्रेड में काम करते हैं।
यानी कि उनके ग्रेड्स के मुताबिक उनकी जब अपॉइंटमेंट होती है तो सैलरी जो है वो तभी डिफाइन कर दी जाती है और जैसे जैसे वो ग्रेड्स बढ़ते जाते हैं सैलरी इंक्रीज होती जाती है।
सैलरी का ग्रेड के मुताबिक। हाँ जी हाँ जी इनकी होती जाती है। वो इसमें जो नेक्स्ट फार्मूला था वो तो प्रमोशन का, वक्त के हिसाब से वो किसी जो अपना आगे जो पोस्टें खाली होती हैं सीनियर्स की, रिटायर हो जाते हैं या कोई डेथ हो जाती है या किसी और तरीके से खाली हो जाती है या मुलाजमत छोड़ जाते हैं, उस पर फिर वो बाई प्रमोशन जो है वो उनको अपॉइंट कर देते हैं।
ठीक है। हम्म। अगर कोई ज़्यादती बाबत पेंशन या पे हो जाती है तो उसके लिए कौन सा तरीक़ाकार अवेलेबल है और कौन से कवानीन है?
ये भी इसके दो हिस्से थे। अब मैं भी ये पहला हिस्सा जो पे का था, दूसरा है पेंशन का।
हम्म।
ये एक लहदा सब्जेक्ट है। इसमें हम देखना कि पेंशन का कौन कौन सा हकदार ठहरता है, कौन सा जो गवर्नमेंट मुलाजिम है। इसमें नंबर एक तो होती है पच्चीस साल जो सर्विस है वो किसी मुलाजिम की हो जाए,
उसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं है फीमेल और मेल की?
नहीं कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है उसमें, वो गवर्नमेंट मुलाजिम ही है, चाहे फीमेल है या मेल है। तो उसके बाद जो है सिक्सटी ईयर्स एज होनी चाहिए, उसको मेच्योरिटी एज कहते हैं। तो अगर फ़र्ज़ करो जी पच्चीस साल सर्विस पूरी नहीं भी होती, जितनी भी अगर उसकी सर्विस होगी तो मिनिमम जो है वो ट्वेंटी ईयर्स है, तो उसकी एज हो जाती है सिक्सटी ईयर्स, तो वो पेंशन का वह अपना हकदार है।
हम्म। हकदार हम्म।
और उसको एक उनका पेंशन रूल के तहत फार्मूला होता है, उसके तहत जो है ना मुतल्लिका अकाउंट ऑफिस जो होता है वो उसकी सारी पेंशन बनाता है। उसके रूल के तहत उसमें होता है कि उसकी एज कितनी है, इसकी सर्विस कितनी होगी है, उसके हिसाब से वो उसकी पेंशन बनती है। उसमें ये होता है कि साथ में पेंशन के जो है वो पेंशनरी बेनिफिट भी होते हैं। इसके साथ होता है जो इसकी ग्रेचुइटी होती है वो सिक्सटी फाइव परसेंट वो पेंशन देते हैं, और जो थर्टी फाइव परसेंट है वो ग्रेचुटी देते हैं, उसकी जो उसकी बेसिक सैलरी होती है मौका पे <coughs> आखिरी साल की होती है।
ठीक है।
उसके बाद होती है उसकी तीन सौ पैंसठ दिन की जो ना उसको, यानी कि बारह बेसिक उसको देते हैं एंड पे, वो साथ होती है, उसको लीव इनकैशमेंट कहते हैं। इसके अलावा उसको जो बना बेनेवलेंट फंड के तहत होता है, उसमें फिर आगे कैटेगरी होती है, ग्रुप इंश्योरेंस भी होती है।
हम्म।
अगर तो वो इन सर्विस फौत हो जाए तो उसको ग्रुप इंश्योरेंस भी मिलती है।
ठीक है।
अगर वो सर्विस पूरी करके आता है बंदा, रिटायर होता है, तो फिर उसको ग्रुप इंश्योरेंस नहीं होती, देती।
हम्म।
इसके अलावा एक इसके अलावा और इसमें है कि अगर विद इन फाइव ईयर्स रिटायर्ड बंदा फौत हो जाता है रिटायरमेंट के बाद, तो उसको ग्रुप इंश्योरेंस फिर मिल जाती है। अब इसके नेक्स्ट जो है कि पेंशन हकदार कौन है, किस किस को। नंबर एक तो आ गया जो बंदा रिटायर्ड हुआ है उसके होगी।
ठीक है।
दूसरी बात यह कि जब वो कोई कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट जो फौत हो जाता है इन सर्विस, तो उसको मैंने बताया कि ओपन इंश्योरेंस साथ मिल जाती है। तो उसकी जो बेवा है फर्स्ट ऑफ ऑल जो वो उसकी हकदार है। या अगर अगर कोई फीमेल है वो मर जाती है तो फिर उसका हस्बैंड जो है वो पूरी पेंशन का हकदार है। अगर वो वो फौत हो जाते हैं दोनों, अगर जो उसकी बेटी है वो कुंवारी है, जब तक उसकी शादी नहीं होती उस पेंशन की हकदार है। इसके अलावा जो उसके बच्चे हैं जो मेल हैं वो अठारह साल तक जो है अगर बिलो एज है तो वो पेंशन के हकदार हैं। अगर वो बाब हो जाएंगे मेल जो है उनका ख़त्म हो जाएगा।
तो सर क्या एक कोई ऐसी सूरत है जैसे कि मैं आपसे खुद भी क्वेश्चन करने वाली थी कि कौन कौन से वारसान जो है वो उसके पेंशन के हकदार होते हैं, तो क्या अगर एक बेटी जो है उसकी शादी हो गई थी, उसके बाद उसकी डाइवोर्स हो गई या बेवा हो गई, तो उस सूरत में वो वालिद या वालदा की पेंशन की हकदार होती है?
हाँ, अगर डाइवोर्स हो गई है तो फिर वो हकदार बन जाती है।
हम्म।
वो उसके लिए फिर ज़्यादा उसको प्रोसेस करना पड़ेगा, आगाह करना पड़ेगा महकमे को, ताकि वो फिर उसको कंसीडर होगी कि वो एज जैसे उसकी शादी नहीं हुई थी।
हम्म। अच्छा, यानी वो ऐसे ही कंसीडर होगी जैसे उसकी शादी नहीं हुई थी डाइवोर्स के बाद, वो फिर हकदार होती है।
हाँ हाँ नहीं डाइवोर्स के बाद हाँ।
तो क्या पेंशन में जब आपके जैसे बेवा है, एक मेल जो वो पर्सन था, वो मेल या फीमेल जो था वो रिटायर हुआ था, उसकी जो पेंशन की वो अमाउंट है, क्या उसके जो वारिसान है उसमें सारे वो सेम रहती हैं या उसमें कोई डिफरेंस आता है?
उसमें ज़्यादा ज़्यादा कवानीन है।
हम्म।
मतलब जो मुस्लिम के ज़्यादा कवानीन है और जो क्रिश्चियन के ज़्यादा कवानीन है, उनकी जो इनहेरिटेंस है उसके मुताबिक वो उनको उसके मुताबिक मिलते हैं।
हम्म यानी सपोज अगर उसकी सर, वो पेंशन है सपोज पैंतीस हज़ार रुपया वो पर्सन खुद ले रहा था, अब उसकी जो वारसान में से जो बीवी या शौहर है वो उसके बिहाफ पे वो पैंतीस हज़ार पे लेगा या उसमें कुछ कमी आ जाएगी?
और उसके हाँ। नहीं, वो पूरी की पूरी होगी उसकी।
अच्छा, यानी वो जो उसके इमीडिएट लाइफ पार्टनर होगा वो उसकी पूरी होगी, लेकिन बेटे और बेटी में या वो जो बाकी के वारसान में उसमें फ़र्क आएगा।
हाँ हाँ हाँ, वो अगर वो नहीं है, अगर जो उसका जो है स्पाउस वो नहीं है, तो फिर जो उसके वारस हैं ना, वो जो मुतलका उसके कवानीन है, यानी कि जो मोहम्मडन बंदा है उसको उसके मुताबिक हिस्से मिलेंगे।
हम्म। हम्म। ठीक है।
अगर जो जो क्रिश्चियन बंदा है या कोई और मिनॉरिटी है जो उनका ला है, वो उसके मुताबिक उसको हिस्से मिलेंगे।
हम्म। ठीक है। अच्छा, मेरा आज जैसे हम पहले ही बात कर रहे थे, आप बता रहे थे कि पेंशन के जो बेनिफिट्स हैं ये ये हैं, तो अगर किसी की पेंशन के बेनिफिट्स की कैलकुलेशन में गलती हो जाए और वो उसको इल्म हो जाए कि इसकी कैलकुलेशन गलत की गई है, तो उसके लिए वो कौन से फोरम पे जाके अपनी दादरसाई करवा सकता है?
उसका जो पेंशन रूल्स 1998 जो अठानवे के हैं, उसमें उसको एक साल का टाइम होता है
हम्म। ठीक है।
कि अगर कोई उसकी जो उसमें कोई गलती हुई है डिटेक्शन में या को उसका मसला बना है, तो मुतलका महकमे की जो उसकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी है उसको दरख्वास्त देगा वो, जैसे उसको यानी कि डिपार्टमेंट अपील कह लें, तो उसके मुताबिक फिर वो एक्शन करेंगे।
हम्म।
जो अगर कोई मुतलका जो भी गलती वगैरह हुई वो उसको दुरुस्त कर लेंगे।
ठीक है। अगला मेरा आपसे क्वेश्चन है कि एक पर्सन है जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय था, वो किसी भी एक्स वाई जेड डिपार्टमेंट का हो सकता है, उसको जबरी तौर पर रिटायर कर दिया गया, उसको पेंशन बेनिफिट्स भी दे दिए गए, उसके बाद वो अपना अपना लीगल राइट यूज़ करते हुए उसको आ, उसके अगेंस्ट जाता है कि मुझे इनलीगली अनलॉफुली जो है इस पोस्ट से हटाया गया है, मेरी मर्ज़ी इसमें शामिल नहीं थी या मैंने खुद नहीं अप्लाई किया गया था। उसके बाद वो रीइंस्टेट हो जाता है, कोर्ट उसको ऑर्डर भी कर देते हैं कि आप जो आपके एक्चुअल बेनिफिट्स के साथ उसको रीइंस्टोर किया जाए। इस सूरत में क्या उसको जो वो पेंशन के बेनिफिट्स मिले थे वो रिटर्न करने होंगे, या अगर करने होंगे तो उसका तरीकाकार क्या होगा, और अगर वो नहीं कर रहा या क्या उसकी वो नेक्स्ट जो रिटायरमेंट की अमाउंट बनेगी उसमें से वो डिडक्ट होंगे?
वो अगर उसको चैलेंज करता है
हम्म।
कि वो रीइंस्टेट हो जाता है, दो तरह के आर्डर होते हैं, कोर्ट करती है।
ठीक है।
एक तो वो है कि उसको with all back benefits reinstate कर देती है।
हम्म।
एक होता है जो उसका एबसेंट पीरियड या इस तरह का कोई होता है, वो उसको कंडोन नहीं करती, वो उस पीरियड को उसको सर्विस से निकाल देती है, उसको इसको बेनिफिट नहीं देती।
ठीक है। हम्म।
तो वो है कि जहाँ से मतलब का डेट लिख देती है, इस डेट से इसको रीइंस्टेट किया जाता है।
हम्म।
तो अगर तो वो डिसमिसल है या रिमूवल ऑफ सर्विस है, फ्रॉम सर्विस है या किस तरह को है जिससे वो रीइंस्टेट हुआ है, तो फिर तो उसका वो रिटायरमेंट तो हुई नहीं उसकी।
ठीक है।
तो अगर वो रिटायरमेंट होगी उसने अपने रिटायरमेंट भी ये दो तरह की होती है। एक तो है कि कंपल्सरी रिटायरमेंट है,
हम्म।
वो महकमा जब वो गवर्नमेंट सर्वेंट के ख़िलाफ़ कोई किसी बात पे कार्रवाई करता है तो वो उसके पास कई तरह की ये मेजर पेनल्टी है, माइनर पेनल्टी भी होती है।
जी। मेजर पेनल्टीज में से एक। हम्म। जी जी।
अच्छा, उसमें ये कि कंपल्सरी रिटायरमेंट है, रिमूवल फ्रॉम सर्विस है, उसके अलावा ये बाकी जो माइनर है कि स्टॉपेज ऑफ इंक्रीमेंट टू थ्री या जो भी होती हैं, इसका एक दो और होती हैं इस तरह की जो माइनर पेनल्टी, तो वो उसको ऐसे ही वो वही फोरम अवेलेबल है।
हम्म। हाँ,
जैसे पहले डिपार्टमेंट अपील करेगा, फिर वो अपना उसी तरह से जो पीएससी में या एफएससी में अपील करेगा, आफ्टर जो है स्टिपुलेटेड पीरियड जो है, तो उसके बाद ये नहीं वही फोरम है उसके लिए।
ठीक है। हम्म।
अगर तो ठीक है वही है डिपार्टमेंटल अपील अपील करनी है, अपील।
यानी वो तरीका कार यही है कि आपने पहले इमीडिएट वो जो ऑफिसर है, हाँ, डिपार्टमेंटल इंक्वायरी, फिर अ, उसके पास जी।
तो उसके बाद जो है ना वो अगर वो वहाँ पे उसका मसला हल हो जाता है तो फिर तो वहीं उसको मसला ही कोई नहीं, रेमडी अवेलेबल हो जाती है उसको।
हम्म।
तो अगर उसको रेमडी नहीं मिलती तो फिर वही फोरम उसके लिए पंजाब सर्विस ट्रिब्यूनल है और फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल है, तो फोरम है उसके लिए।
अगर किसी पर्सन को गवर्नमेंट रीइंस्टेट कर देती है इसी तरह के सिनेरियो में और उसको कहा जाता है कि आपकी जो सर्विस भी है वो डे फर्स्ट से काउंट होगी, यानी आपको अ, जो जितने टाइम में आप जॉब पे नहीं थी वो डिडक्ट कर देती है, वो उसमें ऐड ही नहीं करती, यानी उसको कंटिन्यू करती है, उसमें कोई ब्रेकेज नहीं देती।
हम्म।
तो इस सूरत में क्या डिपार्टमेंट को उसकी सैलरी रिवाइज करने के या पे स्केल रिवाइज करने का हक हासिल है?
वो तो ऑर्डर में लिखा होता है, जब जजमेंट आती है उसमें लिखा होता है कि
जजमेंट में ना हो तो।
हाँ, डिपार्टमेंट भी वो कर सकता है अपने तौर पर। जब डिपार्टमेंट अपील होते है जाती है उसमें उसको जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज को पावर होती है कि वो आया कि जो एबसेंट को पीरियड है कि तो उसको अपना सर्विस में काउंट कर ले करे या उसको क्या ना करे।
हम्म। हम्म। नहीं, मैं बेसिकली बात कर रही हूँ कि उसकी पे स्केल को रिवाइज कर सकती है, यानी कि सपोज एक पर्सन को जब आज से 20 साल पहले उसको पाँच हज़ार रुपये के बेसिक स्केल पे लगाया गया था, पे स्केल पे, अब उसका एक केस चला, उसके बाद वो रीइंस्टेट हो गया और उसका टाइम ड्यूरेशन भी ऑर्डर के अंदर बताया गया कि ये इसकी ब्रेकेज नहीं है, वो टोटल काउंट होगा, उसके अंदर कोई स्टॉपेज नहीं आती। फिर उसके बाद डिपार्टमेंट क्या उसके पास इख्तियार है कि उसकी सैलरी जो है वो पाँच हज़ार से हटा के वो कहे कि जी उस टाइम पे आपकी पे स्केल जो है वो गलत कैलकुलेट हो गया था, अब जो है वो आपकी चार हज़ार रुपये बनती है।
अब वो कर सकता है डिपार्टमेंट उसमें स्केल के जो उसके चार्ट पड़ा होता है तो अगर वो उसको मुकम्मल रीइंस्टेट कर देता है
हम्म हम्म
with all service all benefits, तो वो फिर वहाँ से स्टेप बाय स्टेप जो है उसकी यानी कि ईयर टू ईयर जैसे उसका बनती है इंक्रीमेंट बनती है, वो फिर उसकी फिक्सेशन पे कहते हैं उसको, उसके मुताबिक फिक्स करेंगे, उसके मुताबिक जहाँ फिर जाते तो उसकी एंड डेट आती है वहाँ तक जो उसकी बनती है फिक्स हो जाएगी।
हम्म ठीक है। आ, अगला सवाल जो मैं आपसे करना चाहती हूँ कि क्या आ, कोई ऐसी कंडीशन मौजूद है कि एक सरकारी मुलाजिम को उसकी पेंशन से महरूम कर दिया जाए?
हाँ जी, इसमें कंडीशन इसमें जो है ना पीडा एक्ट 2006 का उसमें भी है, और इसके अलावा जो है जो गवर्नमेंट सर्वेंट एक्ट उन्नीस सौ चौहत्तर भी है।
हम्म
इसके अलावा ये सर्विस एंड कंडीशन रूल्स हैं उसमें भी है कि अगर कोई उसमें मुख्तलिफ चीज़ें हैं, अगर वो यानी कि अगेंस्ट द कंट्री जाता है को इस तरह का और कोई जो मतलब उसके जो सीक्रेट्स लीक करता है,
हम्म हम्म
इसका जो इसके अलावा जो है कोई इस लेवल पे ब्राइब लेता है, जैसे बड़े बड़े महकमे सी एन डब्ल्यू है, सड़कें बनाने के महकमे करोड़ों की गबन करते हैं होते हैं।
हम्म हम्म।
जैसे ये अपना ये एग्रीकल्चर का है, इसके अंदर करोड़ों के अरबों के फंड होते हैं, इसमें वो एस एल डी ओ वगैरह जो मुतलका अफीसर है इस तरह के जो मुतलका वो करोड़ों की गबन करते हैं। वो फिर जो महकमा की मर्ज़ी है कि वो उसको यानी कि माइनर पनिशमेंट लेती है या उसका जो टोटल उसकी सर्विस ख़त्म करके उसको डिसमिस कर देती है कि नो बेनिफिट्स एट ऑल।
सर मैं आपसे जाते जाते एक क्वेश्चन करूंगी, या आप क्वेश्चन नहीं कहें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप हमारे नाजरीन को, ख़ास तौर पर गवर्नमेंट एम्प्लॉय या हमारे देखने वाले यंग जनरेशन को आ, क्या एडवाइस करेंगे?
मैं ये एडवाइस करता हूँ कि पहले तो जो जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं, उनको अपना जो सर्विस का करेक्टर है, उसको अपना सही रखना चाहिए, अपनी सर्विस को, ताकि ये जो है, ये मौका ही ना आए कि उनके ख़िलाफ़ कोई ऐसी कार्रवाई हो। क्योंकि उनका जो इन्हिसार होता है ना, फैमिली का, बच्चों का, उसकी कई दफ़ा माँ बाप भी साथ होते हैं, उनका इन्हिसार जो गवर्नमेंट सर्वेंट उसकी पे पे होता है, सैलरी पे होता है। और जब क्योंकि मैं आठ दस साल काम किया है एज डिस्ट्रिक्ट अटारनी और पंजाब सर्विस ट्रिब्यूनल में भी, और वो आके फिर इनके रोते हैं आके जो गवर्नमेंट जो है एम्प्लाई उस वक्त नहीं देखते कि मैं, मेरी फैमिली क्या करेगी, गुजारा कैसे होगा। उस वक्त वो एबसेंट हो जाते हैं मर्ज़ी से, वो और काम बीच में शुरू कर लेते हैं। उनको चाहिए कि ये ऐसी नौबत ना आए ताकि उनको खुद बादेशन हो या उनकी फिर बाद में फैमिली जो सफ़र करती है। तो अपनी जो है कंडीशन के मुताबिक जो अपने उनके रूल्स हैं उसके मुताबिक या उनकी प्रेस्क्रिप्शन ऑफ जॉब है उसके मुताबिक अच्छे तरीके से ईमानदारी से काम करें। इसके इसके अलावा जो है कि कई दफ़ा होता है कि मेरे मुशाहिदे में आया कि लोग कहते हैं जी ये इसमें गुजारा नहीं होता है, ये सैलरी थोड़ी है, ये वो है। ये जब गवर्नमेंट सर्वेंट अपॉइंटमेंट के लिए आता है तो उस वक्त उसको सोचना चाहिए कि आया जिस जगह मैं अब काम के लिए आ रहा हूँ या ये मेरी सैलरी है होगी, सो सोचना चाहिए कि मैं इसमें गुजारा कर सकता हूँ, नहीं कर सकता, या मेरे और कुछ सोर्सेज हैं। तो फिर बाद में जो है ये फिर उल्टी सीधी जो बातें होती हैं कि वो इलीगल जो मीन्स हैं उनको इस्तेमाल करते हैं, उससे काम ख़राब होता है। तो ये ध्यान में रखें। फिर जब आप गवर्नमेंट सर्विस में आ गए हैं तो फिर आप के जो लोग डिपेंडेंट हैं उनको ध्यान में रखें। और एक और बात है कि बेरोज़गारी बहुत है और ये खुदा का शुक्र करना चाहिए कि जिसको एक एक परमानेंट तौर पर एक सोर्स मिल जाता है, क्योंकि हमारे मुल्क में जो है बहुत ही बेरोज़गारी फैली हुई है। और जैसे मैं भी रिटायर हुआ हूँ और खुदा का शुक्र है कि रिटायरमेंट के बाद जो है वो एक हैंडसम सोर्स है पेंशन की सूरत में, और खुदा का शुक्र है। और बाकी लोगों को जो देखें जिनका परमानेंट सोर्स नहीं है, इसलिए जो आपका परमानेंट सोर्स है बतौर गवर्नमेंट मुलाजिम, उसको बराए मेहरबानी ज़ाया ना करें और खुदा पे भरोसा रख के काम करें, और खुदा लाजमी मदद करता है, कोई ना कोई सोर्स जो है पैदा करता है। ये मेरी नाज़रीन से गुजारिश है ताकि इजीली जो है लाइफ जो आप गुजार सकें और आपकी फैमिली भी अच्छे तरीके से रह सके। और तरह को कोई रिलेटेड मैटर है, मशवरे के लिए भी हाज़िर हूँ, बाकी किसी भी प्रोसेस की ज़रूरत पड़ती है उसके लिए भी हाज़िर हूँ। शुक्रिया।
थैंक यू सर, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने दोबारा आके हमारे नाजरीन को बहुत ही मुफीद मालूमात फ़राहम की, ताकि उनको आइंदा या उनकी फैमिली में कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या फ्यूचर में जाके कभी भी इस तरह के अगर कबाहत आती है उनकी सर्विस के दौरान या पे के अंदर, तो वो उसके हल जो है वो आपने उनको अभी से आगाह कर दिया ताकि फ्यूचर में कभी भी ज़रूरत पड़े तो उनके पास नॉलेज अवेलेबल हो। तो नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि पेंशन और पे से रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन थे या उससे रिलेटेड जो ज़रूरी मालूमात है वो आज हमारा प्रोग्राम आपको फ़राहम कर सका है। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम में एक नए गेस्ट के साथ और नई मालूमात के साथ।